Hello traders, welcome to your channel chart with trade. इस हफ्ते का Chart Of The Week के लिए मैं एक ही स्टॉक सिलेक्शन किया हूं एंड इस स्टॉक का हम डिटेल्स में प्राइस एक्शन एनालिसिस करेंगे एंड देखेंगे कि आने वाले टाइम में इस स्टॉक का प्राइस स्ट्रक्चर क्या बन सकता है। उससे पहले अगर अभी तक आप ChartwithTrade चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। इस हफ्ते का जो chart of the week stock है, स्टॉक का नाम है यूनाइटेड स्पिरिट्स एंड आपके स्क्रीन के सामने ये जो चार्ट ओपन हुआ है, ये ओपन हुआ है यूनाइटेड स्पिरिट्स का एंड जो यहाँ पे मैं टाइम फ्रेम सेलेक्ट किया हूँ वीकली। अगर आप इस चार्ट स्ट्रक्चर को देखेंगे तो एंड इसका कैरेक्टर देखेंगे तो देखिए ये स्टॉक हमेशा लगभग 4 से 5 साल एक रेंज में कंसोलिडेशन होता है, उसके बाद जैसे ही रेंज ब्रेक करता है एक स्ट्रॉन्ग मूव देता है। उसके बाद देखिए प्राइस यहाँ पे 2015 से 2021 अराउंड 6 इयर्स इस जोन में कंसोलिडेशन किया था। कंसोलिडेशन करने के बाद प्राइस ऑलरेडी इस रेंज को ब्रेक कर दिया था, लेकिन ब्रेक करने के बाद जैसे कि मार्केट में करेक्शन आ गया, इस स्टॉक में भी करेक्शन आया है एंड करेक्शन आने के बाद उसका जो मल्टी ईयर का support यहाँ पे बन रहा है ना 790 का, उसके आसपास trading कर रहा है। देखिए प्राइस के लिए प्रीवियसली एक स्ट्रॉन्ग resistance जोन बन रहा था 800 के आसपास, जो कि मल्टीपल टाइम जहां से प्राइस को resistance मिला है। एंड यहाँ पे देखिए प्राइस वही resistance जोन को breakout किया। अगर प्राइस कभी भी कोई भी मल्टी ईयर का resistance जोन को ब्रेक करता है, ब्रेक करने के बाद अगर प्राइस पुल बैक करेगा ना, वही प्रीवियसली जो resistance था वही जोन अभी के लिए act as a strong support zone. And इस स्टॉक का देखिए अभी के लिए जो 800 का लेवल है एक support जोन जैसा काम कर रहा है एंड मल्टीपल टाइम प्राइस यहाँ पे support ले रहा है। एंड जिस टाइप का प्राइस स्ट्रक्चर यहाँ पे बन रहा है ना, अगर प्राइस यहाँ पे 790, 780 के लेवल को होल्ड कर लेता है तो यहाँ से हमको रिवर्सल देखने को मिल सकता है, क्योंकि निफ्टी जो है वो भी उसका मल्टी ईयर का support के आसपास आ गया है एंड ये स्टॉक भी मल्टी ईयर का support के आसपास trading कर रहा है। उसके साथ अगर मैं यहाँ पे एक मल्टी ईयर का ट्रेंड लाइन ड्रॉ करूंगा तो 2011 से अगर मैं यहाँ पे एक बार ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूँ, देखिए इस ट्रेंड लाइन से प्राइस अराउंड 2011 से मल्टीपल टाइम support लिया है। हाँ, अगर प्राइस यहाँ पे और एक बार आ जाता है 630, 620 के आसपास, प्राइस के लिए यहाँ पे भी एक मल्टी ईयर का support बन रहा है, लेकिन ये तो आने में टाइम लगेगा। प्राइस यहाँ तक आएगा या नहीं आएगा वो तो बोल नहीं सकते, क्योंकि जो 800 का लेवल है एक स्ट्रॉन्ग support अभी बन रहा है यूनाइटेड स्पिरिट के लिए। जब तक वो ब्रेक नहीं कर रहा है यहाँ तक आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ही लो है। तो अभी हम चलते हैं डेली टाइम फ्रेम में, देखते हैं कैसे हम इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। देखिए डेली टाइम फ्रेम में यहाँ पे प्राइस एक बार support को ब्रेक किया था, जो 790 का support था। ब्रेक करने के बाद एक बाउंस दिया, बाउंस करने के बाद अभी जो मार्केट में करेक्शन आया है यहाँ पे रिटेस्ट करने के लिए आया है। सिंपली हमारा रिस्क डिफाइन करने के लिए हमको एक STOP LOSS देना है। इस स्विंग का जो लो यहाँ पे बना है 760 का डेली क्लोजिंग बेसिस पर रिस्क डिफाइन करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 760 का डेली क्लोजिंग बेसिस पर एक STOP LOSS दे सकते हैं एंड अगर यहाँ पे STOP LOSS हिट होता है यहाँ पे हम एग्जिट कर सकते हैं। उसके बाद अगर प्राइस कभी भी ना जो मल्टी ईयर का support उसका बन रहा है यहाँ पे 630 के आसपास, यहाँ पे तो श्योरली बाय करना है, क्योंकि आप यहाँ तक भी बाय कर सकते हैं, लेकिन एवरेज करने में बहुत ही बड़ा जोन यहाँ पे बन रहा है, इतना रिस्क संभालने में बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। इसीलिए अगर 760 का लेवल को प्राइस ब्रेक करता है डेली क्लोजिंग बेसिस पर, वहां पे एक बार के लिए एग्जिट कर जाइए। एंड अगर प्राइस 630 के आसपास आता है वहां पे आप फिर से री एंटर कर सकते हैं। देखिए जो 630 का लेवल है एक स्ट्रॉन्ग बाइंग जोन है यूनाइटेड स्पिरिट के लिए, लेकिन यहाँ तक आने का प्रोबेबिलिटी भी लो है, क्योंकि इस लेवल को प्राइस होल्ड करने का प्रोबेबिलिटी बहुत ही ज्यादा है, क्योंकि निफ्टी भी अभी support के आसपास आ गया है। अगर मैं आपको निफ्टी 50 का चार्ट दिखाऊंगा तो उसके बाद आप समझ पाएंगे कि निफ्टी जो कितना बड़ा support के आसपास अभी trading कर रहा है। देखिए निफ्टी के लिए ना ये जो लेवल यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है 2015 से, प्राइस देखिए 2015 से इस ट्रेंड लाइन से मल्टीपल टाइम resistance मिल रहा था। थोड़ा मैं जूम इन कर लेता हूँ, उसके बाद आपको देखने में आसानी होगा। देखिए इस लेवल से मल्टीपल टाइम ये ट्रेंड लाइन से resistance मिला। एंड देखिए प्राइस यहाँ पे breakout किया, breakout करने के बाद वही ग्रीन लाइन जो यहाँ पे जा रहा है वही level act as a strong support level जैसे यहाँ पे काम किया था। उसके बाद प्राइस यहाँ पे बाउंस किया, देखिए अभी फिर से पुल बैक कर रहा है। एंड पुल बैक करके जो यहाँ पे 15,300 से 15,400 इस लेवल के आसपास प्राइस को एक बार टेम्पोरली बॉटम बनाने चाहिए। एंड यहाँ से एक बार प्राइस रिकवरी होगा, उसके बाद देखेंगे प्राइस स्ट्रक्चर क्या बन रहा है। एक प्रोबेबिलिटी बन रहा है कि प्राइस इस लेवल को यहाँ पे होल्ड कर सकता है 15,300 से 15,400 का लेवल, क्योंकि निफ्टी के लिए एक मल्टी ईयर का support अभी के लिए बन रहा है, जो कि पहले यहाँ पे resistance बन रहा था। आई होप कि आप समझ पा रहे होंगे। तो अभी हम चलते हैं यूनाइटेड स्पिरिट का चार्ट को। तो इसका हम टारगेट क्या रखेंगे? देखिए यूनाइटेड स्पिरिट का जो पहला टारगेट हमें बनेगा ना वो बनेगा 1000 के आसपास, जो कि इसका लाइफ टाइम हाई है। एंड उसके बाद यहाँ पे हम फिबोनाची एक्सटेंशन को प्लॉट करेंगे, देखेंगे कि इसका टारगेट क्या बन रहा है, क्योंकि प्राइस लाइफ टाइम हाई के ऊपर उसके बाद चला जाएगा एंड लाइफ टाइम हाई के ऊपर कोई भी सप्लाई डिमांड लेवल नहीं रहता है। प्राइस अगर 1000 को क्रॉस कर देगा उसके बाद जो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पे बनेगा ना वो बनेगा 1100 का। अगर प्राइस 1100 को ब्रेक करता है नेक्स्ट टारगेट यहाँ पे बनेगा 1500 का। इस दोनों टारगेट तक प्राइस जा सकता है। अगर प्राइस यहाँ पे जो लेवल है 760 को होल्ड कर लेता है कि जो कि हमारा STOP LOSS है, क्योंकि प्राइस यहाँ पे एक बार स्विंग लो बनाया था। लेकिन जो स्टॉक के लिए मल्टी ईयर का जो support बन रहा है वो बन रहा है यहाँ पे 630 का, क्योंकि जब तक प्राइस यहाँ पे 630 को होल्ड कर रहा है तब तक ये स्ट्रक्चर बुलिश रहेगा, क्योंकि इस लेवल को ब्रेक करने का प्रोबेबिलिटी बहुत ही लो है। क्योंकि अगर इस लेवल को प्राइस ब्रेक कर देगा 630 को, उसके बाद इस स्टॉक के लिए यहाँ पे एक मल्टी ईयर का डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो सकता है। लेकिन यहाँ तक STOP LOSS रखना हमारे लिए बहुत रिस्क है, क्योंकि इतना बड़ा रिस्क हम नहीं ले सकते हैं। देखिए मेरा मानना हमेशा ये है कि आपको रिस्क डिफाइन करना इंपॉर्टेंट है। आप जितना छोटा हो सकता है इतना छोटा रिस्क लीजिए। देखिए अगर आप छोटा छोटा रिस्क लेकर अगर आपका 5 टाइम्स भी STOP LOSS हिट हो रहा है ना, लेकिन जिस बार आपको प्रॉफिट मिलेगा ना, तो इस बार आपको टेन टाइम्स प्रॉफिट मिलेगा। लेकिन अगर डिसिप्लिन में आप नहीं रहेंगे तो आपके लिए दिक्कत होगा, क्योंकि आपके लिए वहां पे अपॉर्चुनिटी मिस हो सकता है। देखिए, बहुत सारे ट्रेडर का व्यू है कि इन्फोसिस को बाय करना है एंड होल्ड करना है, कुछ दिक्कत नहीं है, ये स्टॉक जाएगा ऊपर। इसने मना कर रहा है, मैं तो भी बोल रहा हूँ इन्फोसिस फाइव थाउजेंड टेन थाउजेंड जाएगा, लेकिन अगर वो करेक्ट करके फाइव हंड्रेड आ जाएगा एंड यहाँ पे टू से थ्री ईयर कंसोलिडेशन करेगा, क्या आप संभाल सकते हैं? क्वेश्चन वहां पे है। क्या आपको मालूम नहीं है निफ्टी थर्टी थाउजेंड जाएगा एक दिन? आपको मालूम है, सबको मालूम है, फिर भी हम निफ्टी बीच बाय क्यों नहीं करते? क्योंकि वहां पे हमारा फियर है। एंड अगर निफ्टी यहाँ पे टेन थाउजेंड आ जाएगा, क्या हम संभाल सकते हैं? वो खुद को क्वेश्चन करना है। क्या है कि सबको मालूम है इन्फोसिस अच्छा स्टॉक है, इन्फोसिस एक दिन फाइव थाउजेंड जाएगा एंड सबको मालूम है निफ्टी एक दिन थर्टी थाउजेंड जाएगा, लेकिन उसके पहले जो टाइम वाइज जो प्राइस करेक्शन देगा, क्या उसको आप टॉलरेट कर सकते हैं? अगर टॉलरेट कर सकते हैं ठीक है, लेकिन उससे पहले शायद इन्फोसिस यहाँ पे थ्री ईयर का करेक्शन भी कर सकता है ना। आप अगर थ्री ईयर का करेक्शन करने के लिए रेडी है और नीचे में थ्री ईयर्स का करेक्शन सहने के लिए रेडी है और नीचे में ऐड करने के लिए रेडी है, तो कुछ इशू नहीं है। लेकिन अगर आप मल्टी ईयर का support के आसपास एक बार रिस्क लेते हैं अच्छा स्टॉक में, तो आपको वहां पे लो रिस्क बनता है एंड रिवार्ड अनलिमिटेड बनता है, लेकिन रिस्क थोड़ा छोटा लेना इंपॉर्टेंट है। उसके साथ अगर मैं यूनाइटेड स्पिरिट का रिलेटिव स्ट्रेंथ चार्ट दिखाऊंगा तो आर एस चार्ट देखिए, यहाँ पे आर एस लाइन जो है ना नया लो नहीं लगा रहा है एंड एक रेंज में कंसोलिडेशन कर रहा है। जैसे यहाँ पे आर एस लाइन उसका अपर बाउंड्री का ब्रेक कर देगा ना, उसके बाद रिलेटिव स्ट्रेंथ लाइन में एक बार breakout आ जाएगा। देखिए जो relative strength index R S I and जो रिलेटिव स्ट्रेंथ आर एस वो दोनों अलग है। आर एस आई जो है हम यूज करते हैं एक प्राइस का overbought and oversold divergence identify करने के लिए, लेकिन जो हम आर एस लाइन यूज करते हैं ना, वहां पे एक इंस्ट्रूमेंट के ऊपर और एक इंस्ट्रूमेंट का रिलेटिव स्ट्रेंथ देखने के लिए वो कैसा परफॉर्म कर रहा है दूसरे इंस्ट्रूमेंट के कंपेयर में। तो इसीलिए आपका रिस्क रिवार्ड क्वांटिटी को मैनेज कीजिएगा एंड आप प्रैक्टिस कीजिएगा। एंड देखिए STOP LOSS होगा वो पार्ट ऑफ द गेम है, लेकिन हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप साथ जाना ही सही रहेगा। आई होप आप समझ पाए होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Thank you for watching.